जय हिंद साथियों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अपने ट्रेनिंग सेंटर के दिनों की एक दुर्घटना के बारे में जो मेरे साथ हुई थी और वो काफ़ी इंटरेस्टिंग दुर्घटना थी मेरे साथ। वो मुझे याद करके मज़ा भी आता है और डर भी लगता है क्योंकि ये दुर्घटना इतनी डरावनी थी ही। आ, हुआ ये था कि आ, एक बार मैं ट्रेनिंग सेंटर में आ, कुछ मिस्टेक्स किए थे जिसकी वजह से मुझे छत्तीस घंटा कंटिन्यू ड्यूटी लगाया गया था और मैं उसे कर रहा था। आ, उसी बीच में मेरे को एक बार ब्रेकफास्ट के लिए जाना था। मैं ब्रेकफास्ट करके आ रहा था वापस, नल पे पानी पी रहा था। तो हुआ कि नल पे पानी पी के जैसे मैं उठा, थोड़ा सा आ, पैर को झाड़ने के लिए, मतलब पैंट होता है ना, पैंट के नीचे थोड़ा धूल लग गया था, उस धूल को झाड़ने के लिए थोड़ा सा झुका। बस इतने में एक मधुमक्खी आया और मेरे यहाँ पे ये गर्दन पे आके घुस गया, इस पे घुस गया है ना, और काटा। तो मैंने ज़ोर से <laughs> मारा उसको, वो मधुमक्खी मर गया वहीं पे मर गया। उसका सूंड जो होता है इतना सा, आ, वो उसके अंदर घुस गया। अब उसके बाद उस मधुमक्खी को मारने के बाद हुआ कि तुरंत थोड़ा देर बाद तुरंत एक दूसरा मधुमक्खी आया, मैंने उसको भी मारा। उसके बाद देखते देखते फिर दो तीन आ गए, मैंने उसको भी मारा। यार क्या प्रॉब्लम है, मेरे को समझ नहीं आने लगा। फिर देखते देखते चार पांच और आ गए। अब मैं समझा मेरे पे हमला हो गया है। अब मैं क्या किया, भागना शुरू किया। अब चार पांच मधुमक्खी मारते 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 मैं भागने लगा। अब देखते देखते हजारों की संख्या में मधुमक्खियां आ गई। अब मैं पूरा एकदम डर अंदर से इतना घुस चुका था। madhumakhiyon ka hamla मेरे <laughs> जीवन में मेरे ऊपर पहली बार हुआ था। और आप इमेजिन करो, कोई भी इतनी बड़ी दुर्घटना आपके साथ पहली बार हो तो आपको अजीब फीलिंग होता है, काफ़ी डर होता है। तो मैं दौड़ा भागा जा रहा था और मेरे पीछे हजारों मधुमक्खियाँ। मेरा ये बाल जो है ना, ये बाल तो अभी बड़े हो गए हैं, उस टाइम पूरा छोटा था, एकदम जीरो कटवे था। तो पूरे माथे पे हमला कर रहा था, है ना, इधर गर्दन उर्दन में पूरा हमला कर रहा था, पूरा काट रहा था, सूंड इतना बड़ा बड़ा घुसा दे रहा था। अब मेरे को जलन भी हो रहा था, दर्द भी हो रहा था, डर भी लग रहा था और मैं दौड़ा भागा जा रहा था। अब मैं, मेरे को मालूम उस टाइम कैसा फीलिंग हो रहा था, जैसे कोई पिक्चर में गुंडों के द्वारा किसी आदमी को दौड़ाया जाता है, जब पचास साठ गुंडे लोग बंदूक लेकर के किसी आदमी को मारने का पीछा करते हैं, वो उस टाइप का फीलिंग हो रहा था मेरे को।
हजारों मधुमक्खियां मेरे पीछे मेरे पे हमला किए जा रही हैं, किए जा रही हैं और मैं दौड़े भागा जा रहा हूँ। मैं बोला जा रहा हूँ बचाओ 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 बचाओ, पर मधुमक्खी भैया कोई नहीं बचाएगा। मैं दौड़ा दौड़ा गया अपने पोस्ट पे, वो मेरा एक गार्ड था वहाँ पे, मैं उसको बोला बचाओ बचाओ, वो भागा जान बचा के। हमें क्या पता कि यार मधुमक्खी इस पे भी हमला करेगा अगर मैं इसको बचाने को बोलूँगा तो। तो वो भाग गया, वो बच गया। अब मेरा दिमाग काम नहीं किया, बगल में नदी था, मैं दौड़ा दौड़ा गया, बस इतना सा दिमाग काम किया मेरा कि मोबाइल पैकेट में था, मैं पैकेट से फट से मोबाइल निकाला और बाहर सूखे ज़मीन पे फेंक दिया और मैं नदी पे कूद गया। अब नदी पे कूद गया, मैं दौड़ के गया था तो मेरी सांस फूल गई थी, तो मैं जल्दी ज़्यादा देर नदी में रुक नहीं सका, दस पंद्रह सेकेंड रहा। फिर जैसे ही मैं ऊपर उठा, फिर से madhumakhiyon ka hamla माथे पे, एकदम गजब। अब फिर मैं सोचा कि यार पानी में मैं नहीं रह सकता, अब माथा अंदर करके कितना देर रह सकते हो। फिर मैं वहाँ से उठा, पूरा शरीर भीग गया, मेरे कपड़े वर्दी भीग गए, जूते भीग गए, मैं फिर दौड़ भी नहीं सकने लगा। फिर भी मैं ज़बरदस्ती इधर उधर इधर उधर दौड़ते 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 दौड़ते, मेरा तो उस टाइम पैर भी डैमेज हो गया था, कचक गया था, काफ़ी दिनों तक उस टाइम पैर में दर्द भी हुआ था। फिर मैं दौड़े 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 बोले जा रहा हूँ बचाओ बचाओ, और सब मेरी हालत देख के दंग रह गए, अरे यार ये क्या है, आ, क्यों दौड़े जा रहा है, पूरा भीगा हुआ है। फिर देखा रे साला पीछे मधुमक्खी है। हाँ, तो फिर मैं दौड़े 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 गया, फट से अपने कमरे में घुसा जहाँ पर मैं सोता था, जिस रूम में, उस रूम में घुसा। उस रूम में और भी सारे लड़के रहते थे, पंद्रह बीस लड़के रहते थे, बड़ा रूम था हॉल टाइप का। तो सारे लड़के जो है वो ड्यूटी करके आए थे गढ़वा से, छठ घाट में ड्यूटी था उन लोगों का, छठ पूजा का टाइम था उस समय, तो ड्यूटी था छठ घाट में उन लोगों का, और ड्यूटी करके आए थे तो सब थके हुए थे, तो सो रहे थे। मैं जैसे रूम में गया पूरा चिल्लाने लगा, आ, ओ करके पूरा चिल्लाने लगा। मैं इतना चिल्लाया इतना चिल्लाया कि सबका नींद तोड़ दिया मैंने। अब सबका नींद टूट गया, एक दो आदमी गुस्सा होकर देखने लगे यार क्या चिल्ला रहा है, क्या हुआ क्या हुआ। मैं बोला यार मधुमक्खी हमला कर दिया मेरे पे। अब पूरा माथे पे इधर इधर अपना सूंड घुसा दिया मधुमक्खी। एक दो लोगों ने देखा अरे यार ये क्या हो गया क्या हो गया। फटाफट मैं भीगा हुआ कपड़ा खोल दिया और मेरे कपड़े के अंदर बीस पच्चीस मधुमक्खी घुस गए थे, वो भी जिंदा जिंदा। फिर मैं कपड़ा सारा उतार दिया, रख दिया। उसके बाद फिर आ, ट्रेनिंग सेंटर वालों को आ, इसकी जानकारी दिया गया, तो फिर मेरे को देखने के लिए दो तीन लोग आए। अब उस समय हुआ क्या कि मधुमक्खी का हमला ना बहुत खतरनाक होता है, सीधे माथे पे हमला किया मेरे को, एकदम जलन हो गया था पूरा। अब मेरे को दिखाई देना भी बंद होने लगा, इतना खतरनाक मेरे को लग रहा था। और मैं पूरा उछल कूद करने के लिए बेताब होने लगा, ऐसा अंदर से फीलिंग होने लगा, झांप देने का मन करने लगा, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा मैं और अपने आप हो रहा था, मेरा उस पर कोई कंट्रोल नहीं था। उसके बाद हुआ क्या, फिर मेरे को एक टैबलेट दिया गया, बोला गया कि ये टैबलेट खा लो, वो दर्द ठीक हो जाएगा। मैं टैबलेट खाया, दर्द क्या ठीक होगा, वो धीरे धीरे बुखार में तब्दील हो गया। मेरे को एकदम बहुत ही हार्ड बुखार आ गया, बहुत हार्ड बुखार हो गया। मैंने उल्टियाँ करने लगी। अब मैं कुछ खाता हूँ तो उल्टी कर देता हूँ, हाँ एकदम पूरा ख़तरनाक। उसके बाद फिर मेरे को गढ़वा ले जाया गया, जहाँ पर मैं मेरे को इंजेक्शन दिया गया। फिर उसके चौबीस घंटा बाद मेरा तबीयत में धीरे धीरे सुधार हुआ। और उसके तीन चार दिन बाद तक मेरे माथे पे वो जो सूंड था उसका, उसको मैं निकालता रहा। इतना था कि खोज खोज के खोज खोज के निकालना पड़ता था, खोज खोज के निकालना पड़ता था, बहुत ज़्यादा हो गया था। फिर जहाँ जहाँ वो काटा था ना, वो माथे में मेरा वो उसका मार्किंग भी हो गया है, चिन्ह चिन्ह लग गया है उसका। तो इस तरह से मेरे ऊपर हुआ था मधुमक्खी हमला, जिसके बारे में सोचकर मेरे को हंसी भी आता है और डर भी लगता है उस चीज़ को। किसी को बताता हूँ तो वो आश्चर्यचकित हो जाता है कि यार तेरे साथ ऐसा हुआ। <laughs> तो जीवन में इस तरह की घटनाएं होती रहती है। तो मैंने सोचा कि चलो मैं क्यों ना आप सभी के साथ में आ, ये बातें आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है। तो कैसा लगा हमारा ये मेरे साथ जो घटना घटी आपको, और मेरे मैंने आपको जो ये कहानी बताया जो मेरे ऊपर खुद घटित हुआ था, आप सबको कैसा लगा इसे जान करके। और उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, ये कहानी पसंद आया होगा। हमारे साथ हमारे ऊपर ये घटी घटना आपको सुन करके आश्चर्यचकित आप ज़रूर हुए होंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।